सभी दर्शकों को प्रणाम, नमस्कार, जय श्री कृष्णा। आज हम बात करेंगे मेष लग्न से लेकर के मीन लग्न तक के जातकों के स्वभाव के कैसे होते हैं लोग, और इतना सटीक आपको लगेगा कि पता चलेगा कि हाँ कोई सूत्र है। इन सूत्रों को विशेषतया हमने संजो करके रखा हुआ है और अंतर से जितना बत्तीस वर्षों में हमने ग्रहण किया है उसका सार तथ्य और तत्व पाया है, बिल्कुल सटीक। तो समय बिल्कुल भी इधर उधर मत गंवाइए और पूरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा। हम सबसे पहले बात करेंगे मेष लग्न। ऐसे लग्न वाले जो होते हैं प्रथम भाव अर्थात लग्न में मेष राशि हो तो बहुधा मंगल के गुणों को लिए हुए जातक होते हैं। मंगल का स्वभाव क्या है? कामकाज में तेज, कुछ कुछ क्रोधी प्रकृति के होते हैं। क्योंकि मंगल लग्नाधिपति और अष्टमाधिपति दोनों बन जाते हैं यहाँ पर, अतः मंगल पर जिन ग्रहों का प्रभाव हो उन ग्रहों की प्रकृति, स्वभाव तथा तत्व आदि द्वारा मनुष्य की मृत्यु होती है। जैसे मंगल पर शनि का, मंगल पर चंद्रमा का, मंगल पर बृहस्पति का जो भी प्रभाव होगा उसके कारण से उनकी मृत्यु का कारण निश्चित होता है। तो इस तरह मंगल का एक साथ दो आयु दो तक घरों का स्वामी बन जाता है। मेष लग्न का और अष्टम भाव का स्वामी मंगल ही है। अर्थात मंगल यदि बलवान है तो आयु लंबी होगी और खंड में पड़ जाती है, और यदि मंगल निर्बल है तो मनुष्य अल्पजीवी होता है। मंगल लग्नेश का प्रमुख व्यसन स्थान का स्वामी होना मनुष्य को व्यसनशील बना देता है। विशेषतया तब जबकि मंगल का प्रभाव चतुर्थ भाव पर तथा चंद्र भाव पर हो। राहु जात्यंतर तथा जातिहीनता का द्योतक है। जैसा कि सर्वार्थ चिंतामणि में कहा गया है कि राहु ध्वजाभ्यामथ जातिहीन, अर्थात राहु तथा केतु इनकी कोई जाति नहीं है, ये जिसके साथ रहते उसकी जाति बन जाती है। ये तो रही मेष लग्न की बात, आपको समझ में आई या नहीं? वृष लग्न है अगर आपका, तो ऐसे लग्न वाले जातक बहुधा शरीर से सुंदर होते हैं, क्योंकि शुक्र एक सुंदर ग्रह है, विलास प्रिय होते हैं और गैर हिंदू जातियों से संपर्क रखते हैं, क्योंकि शुक्र की दूसरी राशि अन्यता देवतक छठे भाव में पड़ रही है।
छठा भाव चोट का है, विशेषतया जबकि गुरु तथा मंगल का प्रभाव भी शुक्र पर हो। ऐसे मनुष्य विलास प्रिय होते हुए भी जब अपने काम करने पर उतारू होते हैं ना, तो बैल की तरह खूब परिश्रम से काम करते हैं। कैसा रहा यह सूत्र वृष लग्न वालों के लिए? मिथुन लग्न जिनका है, इस लग्न वाले का अगर बुध बहुत निर्बल हो तो जातक बुद्धि के तीव्र होते हैं। यदि बुध सूर्य, शनि एवं राहु आदि अलगाववादी जनक ग्रहों के प्रभाव में हो तो ऐसा मनुष्य अपनी जन्मभूमि तथा जन्म स्थान से दूर रहता है। यदि चंद्रमा पर भी यह प्रभाव हो जाए अलगाववादी ग्रहों का, तो माता का सुख बहुत कम हो जाता है। राज कर्मचारी का इस प्रकार से प्रभावित बुध बहुत बार स्थान परिवर्तन ट्रांसफर करवा देता है। यदि बुध और चंद्रमा का संबंध चतुर्थ भाव से हो तो ऐसा व्यक्ति राजकार्यों अर्थात पॉलिटिक्स में भाग लेने वाला होता है। इस लग्न वालों का बुध और चंद्रमा पाप युक्त अथवा पाप दृष्ट हो और शुक्र भी ऐसा ही हो तो व्यक्ति के पागल हो जाने के बहुत सारे चांस रहते हैं, क्योंकि पागलपन में आने वाले सभी अंग लग्न, चतुर्थ भाव, पंचमेश, बुध तथा चंद्र निर्बल हो जाते हैं। इस लग्न वालों के यदि लग्न तथा बुध पर मंगल आदि पापी ग्रहों की दृष्टि हो तो इसका तात्पर्य ये होगा कि मामा का कारक बुध तथा माता के भाइयों छठा स्थान, इस स्थान के स्थान से अष्टम स्थान का स्वामी दोनों ही प्रबल रूप से पीड़ित होंगे। फल ये होगा कि ऐसे व्यक्ति को मामा अर्थात माँ के भाई का सुख अर्थात उसकी संख्या तथा उनके द्वारा सद्व्यवहार का सुख बहुत कम होगा। मिथुन लग्न, इनके लिए मंगल चोट और तथा स्थान छठे स्थान का स्वामी होता है। क्योंकि मंगल स्वयं भी एक हिंसा प्रिय ग्रह है, अतः क्षति आदि का कारक है। पुनश्च मंगल भावात भावाम के सिद्धांत के अनुसार छठे से छठे भाव का भी स्वामी है, अतः ये मंगल में अतिशय क्रूरता पाई जाती है। यदि मंगल ये मंगल लग्न में स्थित हो जाए तथा चतुर्थ भाव तथा चंद्र पर दृष्टि डाले तो मनुष्य को हिंसा प्रिय, क्रूर, डाकू आदि भी बना देता है। मंगल का मिथुन लग्न में स्थित होना सिर में चोट लगने का योग बना देता है, विशेषतया तब जबकि बुध पर भी मंगल का प्रभाव हो। ये तो बात रही मिथुन लग्न की और कर्क लग्न वालों के बारे में अब हम जानते हैं।
चूंकि कर्क लग्न का स्वामी चंद्रमा है और चंद्रमा सबकी माता है, इसलिए इस लग्न वाले मृदु स्वभाव के होते हैं, सबके हितैषी होते, शत्रुहीन, सत्यप्रिय होते हैं। इनमें छल का अंश कम होता है। ऐसे मनुष्य शीघ्र जल्दी काम करने वाले यानी शीघ्रता प्रिय होते हैं, क्योंकि चंद्रमा शीघ्रगामी है। ऐसे व्यक्ति अपने निश्चयों में परिवर्तन करने के लिए तैयार रहते हैं, लचीले होते हैं ऐसे व्यक्ति, क्योंकि चंद्रमा अपनी कलाओं से परिवर्तनशील है ना। ऐसे व्यक्तियों का चंद्र जिस भाव में स्थित हो उस भाव से संबंधित विषयों से उनका विशेष प्रेम हो जाता है। जैसे चतुर्थ भाव चंद्रमा, चंद्रमा लग्नेश यदि चला जाए भाई के घर में तो भाइयों से प्रेम, पत्नी से पत्नी प्रेम, धर्म तो धर्म प्रेम, दसवें घर में चला जाए तो पिता और व्यवसाय, कारोबार, राजनीति इत्यादि से प्रेम। जहां चला जाएगा वहां वैसा जातक का स्वभाव बना देता है। जैसे चंद्रमा द्वितीय भाव में हो ना तो धन कुटुंब से, तृतीय भाव में हो तो मित्रों तथा छोटे भाइयों से, चतुर्थ भाव में हो तो अपने देश, उसकी जनता, माता तथा सर्वसाधारण से, पंचम में हो तो विद्या तथा बच्चों से, छठे भाव में हो तो निम्न वर्ण से और गैर हिंदू लोगों से, सप्तम में चंद्रमा चला जाए तो पत्नी तथा व्यापार के भागीदारों से, अष्टम भाव में हो तो जान जोखिम के कार्यों तथा व्यसनों से, नवम भाव में हो तो धर्म से, ऊंचे विचारों से, दूर दूर की यात्राओं से, दशम भाव में हो तो व्यय करने तथा पढ़ने से, आंखों के प्रयोग से प्रेम हो जाता है। ठीक है, ये कर्क लग्न वालों का मैंने फल बताया। सिंह लग्न वाले, इस लग्न वाले व्यक्तियों का स्वामी सूर्य होता है, अतः उनमें सूर्य के अधिकांश गुण दोष आ जाते हैं। यदि सूर्य बलवान हो तो ऐसे व्यक्ति साहसी होते हैं, वीर, शासन की शक्ति को प्राप्त करने वाले होते हैं, हृदय के बलवान, मजबूत हड्डी वाले, उदार एवं सात्विक होते हैं। इसके विपरीत यदि सूर्य निर्बल हो जाए, पाप युक्त हो जाए या पाप दृष्ट हो जाए तो अपमानित, आंख के रोग वाले, हृदय के तथा पेट के रोगों से युक्त और राज्य के विरोधी होते हैं। ये लग्न का प्रभाव है। तो कन्या लग्न वाले, इस लग्न में उत्पन्न होने वाले व्यक्ति यदि उनका बुध बलवान हो तो बहुत बुद्धिमान होते हैं, सम्मानित होते हैं, लावण्य यानी सौंदर्य युक्त होते हैं, रूप सुंदर आकृति वाले, गुणी, गाने बजाने के बड़े इच्छुक होते हैं। हाँ, अगर बुध निर्बल हो तो पेट और अंतड़ियों के रोग से युक्त होते हैं, चर्म रोग से युक्त होते हैं, बचपन में कष्ट उठाने वाले तथा अपमानित होने वाले होते हैं। कन्या लग्न वाले जातक के बारे में कहाँ तक सच है मुझे जरूर बताइएगा। तुला लग्न, ये बहुत अच्छी लग्न है क्योंकि शनि ग्रह जो निसर्गतः पापी है, इस लग्न वालों को अतीव शुभकर हो जाता है।
इस लग्न वाले व्यक्ति सुंदर, विलास प्रिय, व्यसन प्रिय होते हैं यदि शुक्र बलवान हो और बुध बृहस्पति से प्रभावित हो तो इस लग्न के व्यक्ति बहुत सत्यप्रिय एवं धार्मिक वृत्ति की होते हैं तथा बहुत आयु पाते हैं। परंतु यदि शुक्र पाप प्रभाव में हो तो अल्पायु होते हैं। इस लग्न वालों के शुक्र पर पड़ने वाला प्रभाव मृत्यु के कारणों को बताता है, क्योंकि शुक्र लग्नेश तथा अष्टमेश दोनों बन गए हैं। जैसे शुक्र पर मंगल और गुरु के प्रभाव पड़े तो चोट आने से, गोली लगने आदि से मृत्यु होती है। वृश्चिक लग्न, स्वामी मंगल है इनका। इस लग्न वाले व्यक्ति बड़े उग्र स्वभाव के होते हैं, अपनी मनमानी करने वाले, क्रोध के स्वभाव से युक्त और कर्मठ एवं जिद्दी होते हैं। चोरी से व्यापार करने वाले होते हैं, पुलिस तथा मिलिट्री वालों के मित्र होते हैं ऐसे लोग। ऐसे व्यक्ति का यदि मंगल बलवान हो तो शत्रुओं पर विजय प्राप्त करते हैं। इस लग्न वालों का मंगल तथा शनि मिलकर जिस भाव तथा उसके स्वामी अथवा कारक को देखें, उससे इनका बड़ा विरोध होता है। ये वृश्चिक लग्न वालों के लिए बात रही। धनु लग्न वालों के बारे में हम आप बात करते हैं। धनु लग्न वालों का दिल अच्छा होता है, ये परोपकारी और जनता से संपर्क रखने वाले, ज्ञानवान, धार्मिक प्रवृत्ति वाले, धैर्यशील, सज्जन पुरुष होते हैं। यदि गुरु पाप युक्त अथवा पाप दृष्ट हो तो पेट, जिगर, तिल्ली, मैदा आदि के रोगों से पीड़ित कर देते हैं और इनको नितंबों में कष्ट होता है। धनु लग्न वालों को ये मेरा देखा हुआ स्पष्ट है। और ये जनता के क्रोध के भागी बनते हैं, अर्थात जनता से इनकी विशेष नहीं बनती। मकर लग्न, इस लग्न वाले प्रायः क्षुद्र विचारों वाले होते हैं। इनकी वाणी बहुत कर्कश और ये विलंब से उन्नति पाते हैं। शनिवार बलवान हो तो इनकी लंबी आयु होती है। निम्न वर्ग के लोगों से प्रीति करने वाले होते हैं, छोटे स्तर के लोगों के साथ मिलकर के खुश होते हैं। इनको प्रायः भूमि से लाभ रहता है। कुंभ लग्न, इस लग्न वाले खर्चीले, क्षुद्र स्वभाव वाले, स्वार्थ प्रिय, नीच वर्णों से प्रीति करने वाले होते हैं। ऐसा तब होता है जब शनि शुभ प्रभाव से हीन हो। यदि शनि पर गुरु आदि का प्रभाव हो तो बड़ी संपत्ति और भूमि वाले होते हैं, दीर्घायु तथा धनी मानी भी होते हैं। इस लग्न वालों का गुरु महत्वशाली होता है क्योंकि ये दो मूल्यवान घरों, द्वितीय तथा एकादश यानी लाभ का स्वामी है और स्वयं भी धन कारक है।
इस लग्न वालों की कुंडली में गुरु यदि किसी भाव और उसके स्वामी को देखें तो उसको चार चांद अवश्य लगा देते हैं। जैसे चतुर्थ भाव तथा उसके स्वामी शुक्र को देखें तो व्यक्ति के पास बहुत भूमि, बढ़िया मोटर कार तथा अन्य सुख की सामग्री होगी। इस दृष्टिकोण से लग्न प्रायः सब लग्नों में उत्तम है। इस लग्न वालों का जो लग्नेश है शनि, तो शनि तृतीयेश मंगल होता है। यहाँ का दोनों क्रूर ग्रह हैं और दोनों ही जातक के क्रियात्मक निजत्व को दर्शाते हैं। यदि शनि तथा मंगल का किसी एक अथवा दो विशेष प्रतिनिधि करने वाले ग्रहों पर दृष्टि अथवा युति द्वारा प्रभाव पड़ जाए तो प्रभावित व्यक्ति से कुंभ लग्न वाले व्यक्ति की बहुत शत्रुता हो जाती है और कई बार तो कुंभ लग्न वाला प्रभावित व्यक्ति की जान तक लेने के लिए उतारू हो जाता है। जब लड़के तथा लड़की की कुंडलियों के मिलाने का प्रश्न उपस्थित हो और लड़के की कुंडली में शनि तथा मंगल सप्तम भाव तथा शुक्र अथवा सप्तमेश तथा शुक्र पर दृष्टि डाल रहे हों तो ऐसे वर को बहुत शीघ्र नहीं सोच समझकर स्वीकार करना चाहिए। निष्कर्ष ये है कि कुंभ लग्न वाले मनुष्य के शनि और मंगल जानबूझकर उल्टा काम करने की प्रवृत्ति को दर्शाते हैं। यदि इनका प्रभाव पंचम तथा पंचमेश पर हो तो मनुष्य संतान निरोध करता है। यदि इन दोनों ग्रहों का प्रभाव अष्टम अष्टमेश पर हो तो जानबूझकर मरता है, अर्थात आत्मघात करता है। इन बातों का हमेशा ध्यान रखें। मीन लग्न, इस लग्न का व्यक्ति बहुत धनी मानी, यशस्वी, शुभ कार्यों को करने वाला, धार्मिक प्रवृत्ति वाला, राज्य से मान प्राप्त करने वाला होता है। यदि गुरु पाप युक्त अथवा पाप दृष्ट हो तो राज्य की ओर से अपमानित और राज्य विरोधी भी होता है। उसके पाँव में चोट अथवा रोग होता है, उसके पेट में भी कष्ट रहता है मीन लग्न वालों के। लग्न पर विचार करते समय चंद्रमा लग्न तथा सूर्य लग्न को नहीं भूलना चाहिए। जैसे लग्न सब भाव में सर्वोत्तम धन, मान, आयु, पदवी, स्वास्थ्य, सुख सब कुछ देता है। इसी प्रकार चंद्र लग्न तथा सूर्य लग्न भी देते हैं। यही कारण है कि लग्नाधि योग की भांति सूर्याधि योग तथा चंद्राधि योग सभी बहुत धनदायक योग माने जाते हैं। तो ये तो बातें रही कुछ चीज़ों के बारे में हमने पृथक भी बताया। कैसा लगा ये लग्न से लेकर के मेष से लेकर मीन लग्न तक का जो प्रतिफल है, आप हमें ज़रूर बताएंगे। मेरा प्रयास है कि मैं हर विषय, हर पहलू पर आपको ले चलूं।
तो वीडियो में बस इतना ही। आगे पुनः हम किसी और विषय पर चर्चा करेंगे। वीडियो लंबा हो गया है, इसलिए हम लेते हैं विदा आप सभी से। नमस्कार, जय श्री कृष्णा, प्रणाम।